हाय गाइज, कैसे हो आप लोग। फिर से आपका स्वागत है NILESH CLASSES YouTube channel में। सो गाइज, आज की वीडियो में मैं Sanskrit से सूक्ति व्याख्या लाया हूँ, जो गाइज पूरे तीन अंक का पूछता है। तो गाइज आपको इससे पूरे तीन अंक तैयार होना है। तो गाइज आप इस वीडियो को पूरी अंत तक देखें। हाँ गाइज, अगर आपने अभी तक NILESH CLASSES YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइज लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन दबा दे ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। सो गाइज, इसमें मैंने जो सूक्ति लिखा है कि पृथिव्याम त्रीणि रत्नानि जल अन्नम सुभाषितम, यानी जो ये सूक्ति है तो सूक्ति एक लाइन की होती है। तो गाइज आपको इसका संदर्भ और व्याख्या करना रहेगा, जिससे आपको पूरे तीन अंक मिलेंगे। सो गाइज इसमें मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि संदर्भ और व्याख्या आप कैसे करेंगे या तो कैसे होगी। तो गाइज आप मैंने संदर्भ क्या लिखा है कि पृथ्वी मतलब प्रस्तुत सूक्ति हमारी पाठ्य पुस्तक Sanskrit पद्य पीयूषम, यानी जो पाठ्य पुस्तक है तो यहाँ पर आपको किताब का नाम था Sanskrit पद्य पीयूषम के सूक्ति सुधा, तो ये लेसन का नाम जिससे ये मतलब उद्धृत यानी लिया गया, तो सूक्ति सुधा नामक पाठ से उद्धृत है। तो गाइज ये संदर्भ हो गया कि प्रस्तुत सूक्ति हमारी पाठ्य पुस्तक Sanskrit पद्य पीयूषम के सूक्ति सुधा नामक पाठ से उद्धृत है। और गाइज इसकी व्याख्या यानी सूक्ति की व्याख्या करना, तो गाइज इसके आपको संदर्भ के पूरे एक अंक मिलेंगे और जो इसकी व्याख्या है उसके दो नंबर मिलेंगे। तो गाइज इसमें आपको पूरे तीन अंक मिलने वाले हैं सूक्ति व्याख्या से। और गाइज ये क्वेश्चन नंबर आपका चार होता है Sanskrit में। तो गाइज और आगे मैंने व्याख्या लिखा है कि इस सूक्ति में, तो गाइज इस सूक्ति में क्या कहता है, इस सूक्ति में जीवन के तीन उपयोगी वस्तुओं को रत्न बताते हुए कवि ने कहा है कि इस पृथ्वी पर जीवन के विकास के लिए अन्न, पानी और सुंदर वचन विद्यमान है। यानी जो गाइज ये सूक्ति, तो सूक्ति क्या थी, तो सूक्ति यही थी कि पृथिव्याम, पृथिव्याम त्रीणि, त्रीणि रत्नानि जल अन्नम सुभाषितम, तो यानी जो पृथ्वी में, पृथ्वी के तीन रत्न जल और अन्न, यानी जल और अन्न और सुभाषितम यानी अच्छे सुंदर वचन विद्यमान है। तो गाइज इसकी व्याख्या यही होगी, बस इसमें थोड़ा सा, थोड़ा सा बढ़ाकर लिख देंगे कि इस सूक्ति में, यानी इस सूक्ति में जीवन के तीन उपयोगी वस्तुओं को रत्न बताते हुए कवि ने कहा है कि, जो इसमें कवि यानी कवि ने कहा है कि इस पृथ्वी पर जीवन के विकास के लिए अन्न, पानी और सुंदर वचन विद्यमान है। तो गाइज आपको यही हो जाएगा, तो इससे आपको पूरा तीन नंबर मिला। तो गाइज मैंने और एक सूक्ति लिखा है जिससे सूक्ति यानी मैंने दो सूक्तियाँ लिखी है कि जिसमें से आपको कोई एक परीक्षा में पूछ दिया तो आपका तीन नंबर मिल जाएगा। और भी मैं सूक्तियों की वीडियो बनाऊंगा। तो क्या है कि भाषासु मुख्य मधुरा दिव्या गिरवाण भारती, तो ये गाइज इसकी सूक्ति जो इस सूक्ति है और इसका संदर्भ गाइज ऊपर वाला ही हो जाएगा। तो आप उसको मतलब मैंने आपको उसको बता दिया है, इस मतलब उसी लेसन का है, ये भी ये भी सूक्ति सुधा नामक से है, तो ये इसकी भी मतलब सूक्ति सुधा नामक से है और वही सब रहेगा, तो आप इसका भी संदर्भ आप स्वयं लिख लेंगे। तो गाइज इसकी मैंने व्याख्या किया है कि भाषासु मुख्य मधुरा दिव्या गिरवाण भारती, तो मैंने इसकी व्याख्या की है।
तो व्याख्या क्या है कि इस सूक्ति में, यानी इस सूक्ति में सुंदर वचन का वर्णन करते हुए देव देवाड़ी Sanskrit भाषा के महत्व का वर्णन किया गया है कि Sanskrit भाषा संपूर्ण भाषाओं में श्रेष्ठ, मधुर एवं सरस है, इसमें देवाड़ियों कहा गया है, यानी देवाड़ी कहा गया है। तो गाइस इसमें आपको जो ऊपर सूक्ति उसी से उसी से मतलब आपको ये इसका भाव पता चला। तो पहले भाव लिखना तो उसका लिखते हैं कि भाषासु मुख्य मधुर दिव्य गिरवाण भारती, यानी सब भाषाओं में मुख्य मधुर और दिव्य गिरवाण भारती, यानी जो गिरवाण Sanskrit है तो उसी के अनुसार इसका आपको अर्थ यानी अनुवाद यानी सूक्ति के व्याख्या करना। तो मैंने लिखा है कि इस सूक्ति में सुंदर वचन का वर्णन करते हुए देवाड़ी Sanskrit भाषा के महत्व का वर्णन किया गया है कि Sanskrit भाषा संपूर्ण भाषाओं में श्रेष्ठ, मधुर एवं सरस है, इससे देवाड़ी कहा गया है। सो गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ गाइज वीडियो को लाइक करें और दोस्तों में अपने अधिक से अधिक शेयर करें। हाँ गाइज ऐसी ही वीडियो देखने के लिए आप NILESH CLASSES YouTube channel को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन दबा दें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thanks.